हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class-12 chemistry NCERT chapter-5 में आज कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आया हूं। इन प्रश्नों को आप लोगों को अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, जो भी दो दो नंबर क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऐसे क्वेश्चन लेकर आया हूं, अति लघु उत्तरीय प्रश्न जिसे कहते हैं स्टूडेंट, और इन्हीं सभी क्वेश्चनों को आपको अच्छे से तैयार कर लेना है क्योंकि ये क्वेश्चन कभी कभी पूछ दिए जाते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है आपके लिए, दूध में खटाई डालने पर वह फट जाता है क्यों? दूध में खटाई डालने पर वह फट जाता है क्यों? तो आप लोगों ने इस चैप्टर में स्कंदन भी पढ़ लिया है ना, और इसके बारे में आपने जो पायस की परिभाषाएं हैं, पायस के प्रकार, ये भी चीज़ आपने पढ़ लिया। तो सबसे पहले मैं पायस की बात करता हूं कि पायस क्या है। तो जब द्रव में द्रव मिलाते हैं तो एक कोलाइडी तंत्र मिलता है जिसे पायस कहते हैं। इसी प्रकार यहाँ पर जो दूध है वो एक प्रकार का पायस है, क्योंकि स्टूडेंट दूध में जो वसा है वो तेलीय पदार्थ होता है और ये जो तेलीय पदार्थ और दूध है मिलकर के पायस का निर्माण करते हैं, ठीक। दूसरा चीज, स्कंदन का मतलब क्या है? जैसे किसी भी हम कोलाइडी तंत्र में विद्युत अपघट्ट मिलाते हैं तो उसमें जो परिक्षिप्त अवस्था परिक्षेपण माध्यम वो अलग होकर के, है ना, आ, मतलब कि एक प्रकार से अवक्षेप बना लेते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, स्कंदन कहते हैं। ये दो चीजें आपको इस क्वेश्चन के लिए जानना जरूरी है। अब देखिए, दूध वसा का जल में पायस है, मतलब जल में वसा मिला रहता है, है ना, इसलिए हम इसको पायस कहते हैं। तेल में जल या जल में तेल दो प्रकार का पायस होता है, जिसमें एल्बुमिन तथा केसिन पायसी कारक हैं। जब इनमें खटाई मिलाई जाती है तो उसका स्कंदन हो जाता है और थक्का जम जाता है। इस प्रकार दूध में खटाई डालने पर वह फट जाता है। सिंपल तरीका। अब यहाँ पर पायसी कारक क्या है? पायसी कारक का मतलब स्टूडेंट जो उनको मिलाए रखने की शक्ति दे, क्षमता दे। मतलब यहाँ पर एल्बुमिन और केसिन नामक जो यहाँ पे पायसी कारक हैं, ये वसा को जल में मिलाए रखने का काम करते हैं। लेकिन जैसे ही हम यहाँ पर खटाई डालते हैं तो खटाई एक प्रकार की विद्युत अपघट की भांति काम करने लगता है और ये एल्बुमिन और केसिन को अलग कर देते हैं। कहने का मतलब जल से अलग कर देते हैं, इसलिए वो अलग हो जाते हैं और थक्का जम जाते हैं और इस प्रकार दूध में खटाई डालने से फट जाता है, इसीलिए कहते हैं। समझ गए? तो एक प्रकार से यदि मैं कह दूं कि किसके कारण जो वसा है जल में मिला रहता है, तो एल्बुमिन और केसिन नामक प्रोटीन के कारण, ठीक है। और खटाई डालने से ये स्कंदित हो जाते हैं, मतलब अलग हो जाते हैं, ठीक। तो पहला क्वेश्चन हुआ। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, जल को साफ करने के लिए फिटकरी मिलाते हैं क्यों? देखिएगा, फिटकरी में स्टूडेंट यहां पर एल्यूमिनियम का आयन रहता है, समझ रहे हैं। तो अशुद्ध जल में मिट्टी के कण, बैक्टीरिया तथा अन्य विलेय अशुद्धियां रहती हैं, उनमें ऋण आवेश रहता है। अशुद्ध जल को टंकियों में लेकर उनमें फिटकरी मिलाते हैं तो फिटकरी में A L three positive ion अशुद्ध के ऋण आवेश को नष्ट कर देते हैं, जिससे अशुद्धियां स्कंदित हो जाती हैं।
देखिएगा, थोड़ा समझने की कोशिश करें। कोई भी ऋण आवेश है यदि, तो वो जब धनावेश के संपर्क में आएगा तो उसको उदासीन कर देगा, इस चीज़ तो आपको पता है। और जब वो उदासीन कर देगा तो सिंपल तरीके से उसका गति बंद हो जाएगा, वो सिंपल तरीके से स्थिर हो जाएगा। इसी प्रकार स्टूडेंट, जैसे अशुद्ध जल है आपके पास, अशुद्ध जल में जैसे छोटे छोटे बैक्टीरिया हैं, मिट्टी के कण हैं, ये किस आवेश में रहते हैं? तो ऋणावेश में रहते हैं। और यही ऋण आवेश किससे उदासीन होंगे? तो प्लस से होंगे। तो जब हम फिटकरी मिलाते हैं तो फिटकरी में एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव आयन यानी धनात्मक आयन रहता है, और यही धनात्मक आयन अशुद्ध जल के, यही जो धनात्मक आयन है अशुद्ध जल के ऋणावेशित आयनों को नष्ट कर देता है, मतलब उदासीन कर देता है। और जब उदासीन करता है तो ये गति करना बंद कर देते हैं और तली पर सिंपल से बैठ जाते हैं। इस स्थिति में ऊपर का जो जल होता है वो शुद्ध हो जाता है, ठीक है ना, समझ गए। तो जल को साफ करने के लिए फिटकरी मिलाते हैं, क्यों? क्योंकि जल में उपस्थित ऋणावेशित आयन फिटकरी में उपस्थित एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव के आयन से उदासीन हो जाते हैं और जल के जो कण हैं, अशुद्धियां हैं, बैक्टीरिया हैं, मिट्टी के कण हैं, वो तली पर जाकर बढ़ जाती हैं और जल शुद्ध हो जाता है, ठीक है। इस प्रकार छोटे छोटे जो क्वेश्चन मैं आज लेकर आया हूं, इन क्वेश्चनों को तैयार कर लेना मेरे भाइयों। अगला, जहां नदी अपनी पानी समुद्र में मिलाती है वहां डेल्टा बनाती है, क्यों? अब यही चीज तो है, थोड़ा सा इसको डायग्राम समझिएगा। मैं यहां पर यदि कह दूं कि ये नदी मान लीजिए कहीं से आ रहा है, है ना, और यहाँ पे पानी फैल गया, ठीक है, और यहाँ पे फिर स्टूडेंट डेल्टा बनता है, ऐसा डेल्टा बन जाता है। कारण देखिएगा, जैसे नदी के जल यहाँ से आ रहे हैं, नदी के जल, अब इसमें क्या रहते हैं, मिट्टी, रेत के कण, है ना, विभिन्न प्रकार की अशुद्धियां और कोलाइडी कण और विभिन्न प्रकार के बैक्टीरिया उपस्थित होते हैं, ठीक है ना। और इनमें क्या रहता है स्टूडेंट, आयन रहता है जो कि ऋणावेशित होते हैं। तो जब नदियां यहां से कण, मिट्टी के कण, रेत के कण, बैक्टीरिया, विभिन्न प्रकार की अशुद्धियां ऋणावेशित बहा कर लाते हैं, तो ये जो समुद्र है, इधर पूरा समुद्र है मान के चलते हैं, पूरा समुद्र है। अब समुद्र में स्टूडेंट विभिन्न प्रकार के आयन होते हैं, यहाँ पर लवण होता है और लवण जब टूटता है तो धनान धनायन देते हैं। तो विभिन्न प्रकार के समुद्र में पाए जाने वाले प्लस जैसे aluminium three positive ion, calcium two positive ion, magnesium two positive ion, ये विभिन्न प्रकार के धनात्मक आवेशयुक्त आयन होते हैं। तो ये जो आयन है इस ऋणायन को समाप्त कर देते हैं और जिससे ये जो यहाँ पे कण आ रहे हैं वो गति करना बंद कर देते हैं स्टूडेंट, और वहीं पे एकत्रित हो जाते हैं और इस प्रकार वो धीरे धीरे एकत्रित होते जाते हैं और बाद में एक ढेरा बन जाता है जिसे हम कह देते हैं क्या, डेल्टा कह देते हैं। समझ रहे हैं कि जो नदी आ रहा है, नदी में जो अशुद्धियाँ, कण, बैक्टीरिया है ना, विभिन्न प्रकार के जो छोटे छोटे कण होते हैं जो ऋणावेशित होते हैं, वो पानी के साथ बहकर आते हैं और जैसे समुद्र के पानी से मिलते हैं तो समुद्र में उपस्थित विभिन्न प्रकार के लवण और विभिन्न प्रकार के धनावेश आयन से उदासीन होते हैं। वहां पर कण तली पर बैठ जाता है और वह धीरे धीरे एकत्रित होता जाता है और अंत में स्टूडेंट एक ढेरा बना लेता है जिसे हम क्या कहते हैं, डेल्टा कहते हैं। समझ रहे हैं? तो यहाँ पर पूरा उत्तर है, स्क्रीनशॉट ले लिया करो आप विधिवत।
कि नदियों के जल में मिट्टी तथा रेत के ऋणावेशित कोलाइडी कण पाए जाते हैं। जब नदी का जल समुद्र में मिलता है तो समुद्र के जल में पाए जाने वाले आ, समुद्र के जल में धनात्मक आयन पाए जाते हैं, ऐसा लिख लें, ठीक है। तथा धनात्मक आयन में विभिन्न प्रकार के लवणों को जो होते हैं उनमें से स्कंदन की क्रिया करने की क्षमता रखते हैं। अब जो लवण जो स्कंदन करने की क्षमता मतलब रखते हैं और वही लवण धना आवेश युक्त ऋणावेश को उदासीन करते हैं। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, यहाँ पर स्टूडेंट धनायन लिख सकते हैं या लवण लिख सकते हैं, ठीक है, कि समुद्र के जल में धनावेशित युक्त आयन पाए जाते हैं या कि लवण पाए जाते हैं जो कि स्कंदन करने की क्षमता रखते हैं। जैसा कि पानी में विभिन्न प्रकार के ऋणावेशित आयन मिले हुए हैं, जैसे वो जाते हैं तो उनको उदासीन कर देते हैं, मतलब स्कंदित कर देते हैं, तो वो जो उदा ऋणात्मक आयन है उदासीन होकर के एकत्रित हो जाते हैं और एकत्रित होकर के ढेरा बना लेते हैं जिसे डेल्टा कहते हैं। इस प्रकार स्टूडेंट इसका आप उत्तर लिख सकते हैं। हालांकि मैंने आपको समझा दिया कि कोई भी ऋणावेशित आयन है जब किसी भी धनावेशित आयन के पास आता है तो उदासीन हो जाता है और इस स्थिति में स्टूडेंट वो जो ऋणावेशित आयन है गति करना बंद कर देता है और धीरे धीरे एकत्रित हो जाते हैं और ढेरा बन जाता है और वही एक, एक, एक दिन डेल्टा का निर्माण कर लेता है। अगला क्वेश्चन देखिए, बादलों पर सिल्वर आयोडाइड का स्प्रे करने पर वर्षा होना कैसे संभव है? देखिएगा, स्कंदन की क्रिया ही होती है। जैसे हम बताए थे कि किसी भी विलयन पे जब विद्युत अपघट्य मिला देते हैं तो स्कंदित हो जाते हैं, मतलब उनके आयन अलग हो जाते हैं। इसी प्रकार स्टूडेंट क्या होता है कि जैसे आपके पास बादल है, इस पर हम जैसे सिल्वर आयोडाइड का विद्युत अपघट्य डालते हैं तो ये स्कंदित हो जाते हैं और टूट जाते हैं, और टूटने के कारण जब टूटते हैं तो अलग अलग हो जाते हैं, जिस कारण वर्षा होती है। बस सिंपल और कुछ भी नहीं है कि बादलों की प्रकृति जो भी होती है एक कोलाइडी तंत्र की भांति होती है। कोलाइडी मतलब इसमें परिक्षेत्र अवस्था और परिक्षेपण माध्यम दोनों चीज है, इनमें भी आयन है। तो जैसे ही हम इस पे क्या करते हैं, सिल्वर आयोडाइड का आ, मतलब स्प्रे करते हैं या सिल्वर आयोडाइड का विद्युत अपघट मिलाते हैं तो ये स्कंदित हो जाते हैं। स्कंदित होने का मतलब परिच्छेद प्रवस्था परिक्षेपण माध्यम से अलग हो जाते हैं, कुल मिलाकर बादल का टूटना। और जैसे ही बादल टूटता है स्टूडेंट, है ना, वैसे ही बारिश होने लगता है। सिंपल तरीका है। तो यहाँ पर आपको लिखना है कि बादलों की प्रकृति कोलाइडी होने के कारण इन पर आवेश होता है। सिल्वर आयोडाइड एक वैद्युत अपघट है जो कि बादलों पर इसका स्प्रे करने के परिणाम स्वरूप स्कंदित होता है, स्कंदन होता है और जिससे वर्षा होती है। छोटा सा क्वेश्चन है, सिंपल तरीका। देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्या होता है जब ताजे अवक्षेप FeOH का होल थ्राइस मतलब आयरन हाइड्रोक्साइड को थोड़े से तनु FeCl3 विलयन के साथ हिलाया जाता है। अब ये चीज मैंने आपको पेप्टीकरण में समझाया था स्टूडेंट, पेप्टीकरण में समझाया था कि किसी भी कोलाइडी तंत्र को बनाने की विधि में पेप्टीकरण में क्या होता है कि जैसे Fe यानी आयरन हाइड्रोक्साइड के ताजे अपक्षेप को हम लेते हैं और उसमें तनु FeCl3 विलयन के साथ हिलाते हैं, तो होता क्या है कि Fe3 positive ion जो है F E C L three से अलग हो जाता है और जा करके F E O H whole thrice की सतह पर स्कंदित हो जाती है और इस प्रकार से कोलाइडी तंत्र बन जाता है। सिंपल तरीका। एक प्रकार का जो पेप्टीकरण मेथड है वो कोलाइडी विलयन बनाने की विधि है। तो क्या होता है, जब ताजे अवक्षेप एफ ई ओ एच का होल थ्राइस को थोड़े से तनु F E C L three विलयन के साथ हिलाया जाता है, तो देखिए आंसर देखिए, ताजे अवक्षेप एफ ई ओ एच का होल थ्राइस मतलब आयरन हाइड्रोक्साइड को तनु F E C L three विलयन के साथ हिलाकर, हिलाने पर F E O H whole thrice का लाल भूरे रंग के कोलाइडी विलयन में परिवर्तित हो जाता है, मतलब आयरन हाइड्रोक्साइड का कोलाइडी विलयन प्राप्त होता है। इस प्रक्रम में जो पेप्टीकरण की क्रिया होती है उसमें F E C L three विलयन से जो F E three positive ion है वो आयरन हाइड्रोक्साइड अवक्षेप के कणों पर अधिशोषित होकर के धनावेशित कोलाइडी विलयन बनाते हैं। सिंपल तरह मैंने आपको समझा दिया मेरे भाई कि जो आयरन क्लोराइड है F E C L three है, इसमें से जो आयरन होता है अलग होता है, F E three positive ion बनाता है और ये जाकर के एफ ई ओ एच का होल थ्राइस मतलब iron hydroxide, F E O H का होल थ्राइस मतलब आयरन हाइड्रोक्साइड की सतह पर जाकर अधिशोषित हो जाता है और क्या बनाता है, एक प्रकार का कोलाइडी विलयन बना लेता है। सिंपल तरीका। तो क्या होता है जब इसमें मिलाया जाता है, सिंपल तरीका आप बता दें कि जब ताजा अवक्षेप एफ ई ओ एच के होल थ्राइस को थोड़े से तनु F E C L three विलयन के साथ हिलाया जाता है तो एफ ई ओ एच के होल थ्राइस का एक कोलाइडी विलयन प्राप्त होता है जो लाल भूरे रंग का होता है। ठीक है, तो लगभग आज मैंने आपको पांच क्वेश्चन करा दिए, छोटे छोटे क्वेश्चन है, दो दो नंबर के, लेकिन लगभग दस मिनट का वीडियो हो चुका है। और स्टूडेंट ये जो आपके पास दो दो नंबर के पांच क्वेश्चन है काफी महत्वपूर्ण है और इस चैप्टर में और भी जो दो दो नंबर के क्वेश्चन आ सकते हैं, आने की जो संभावनाएं रखते हैं, उनको भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है। और स्क्रीनशॉट ले लिया करो, बेहतरीन लिख लिया करो, सिस्टमेटिक ढंग से मैं कोशिश करता हूं आपको समझाने की। आशा करता हूं वीडियो पसंद आई होगी और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, साथ ही कमेंट करना ना भूलें क्योंकि आपके कमेंट ही हमारी मोटिवेशन का एक रूप होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।